वेलकम तू इंसाइट टैक्स यह वी विल लॉन अबाट पार ट्रांस्मिशन एलिमेंट एंड कंट्रोल सिस्टेम सबस्टेशन इकुपमेंट टेस्टिंग सीरीज में आज हम बैटरी इंपिदेंस टेस्टिंग देखेंगे मैं तो सबसे पहले तो बैटरी के बारे में जान लेते हैं जो बैटरी संट होता है इस finding सेल दो वल्ट का रहता है और अगर हमारे सबस्टेशन में हो$ 110 व का बैटरी सेटर होगा तो उसमें 55 अगर 220 व का बैटरी सेट रहेग़ा तो उसमें 110 बैटरी रहती है और बैटरी की capacity किस तरह से measure की जाती यह तो वह ampere-hour में measure है जाती है यानि कि ah तो एक्जम्पल के लिए देख लेते हैं कि 100 ह की अगर battery है आपकी तो उसमें अगर 1 ampere का load रहेगा तो वह 100 mp hours तक काम करेगी और उसी 100 AH की बेटरी जो रहेगी उसमें अगर हमारा 10 Ampere लोड होगा तो वो 10 गंटे तक 10 Ampere सप्लाई करेगी तो इस तरह से हमारा बेटरी सेट रहता है जो Ampere into hours यानि कि बेटरी AH उसकी Capacity मेजर की जाती है तो इस बेटरी सेट का एक टेस्ट होता है कि जो बेटरी का impedance test करते हैं तो आएवे देखते हैं कि वो किस तरह से test होगा बेटरी impedance में सबसे पहले हमें जानना चाहिए कि impedance क्या है तो impedance क्या है? impedance है resistance and reactance वो दोनों मिला के जो बनता है उसे impedance बोलते है अभी रेजिस्टन्स किस तरह से होता है तो रेजिस्टन्स बेटरीज में एक तो इलेक्रिकल रेजिस्टन्स होता है जो ओहमिक रेजिस्टन्स होता है और दूसरा एक आयोनिक रेजिस्टन्स होता है तो वो किस तरह से होता है वो देखते हैं कि इलेक्रिकल रेजिस्टन्स क इसको बोलते है कि जो current flow में opposition करता है तो उसको हमें resistance बोलते हैं और ionic resistance क्या है कि ionic resistance है कि जो current flow हो रहा है उसमें oppose करेगा लेकिन वो कौन oppose करेगा तो वो बैटरी का internal factors याने कि electrolyte and plates का surface area तो वो ionic resistance देता है तो हमें यहां पर battery का impedance चेक करना है और impedance के उपर से हमें battery की condition जाननी होती है battery impedance क्या है battery impedance है battery का AC resistance तो यह हमारे पास एक टूल है कि जिससे हम battery का जो health है उसके बारे में जान सकते हैं अभी battery का impedance कितना होना चाहिए तो battery impedance एक मिली ओम से लेके पांच ओम तक होता है ठीक है तो और यह जो चीज़े वो depend करती है battery कितने ampere capacity की है जैसे हमारे आगे बात हुई कि बैटरी 100 AH की होती है 250 AH की होती है इस तरह से होता है तो यहां पर देखा दिया गया है कि जो 100 AH की battery है तो उसका impedance है वह 1.5 ohm है और जो 250 AH की battery है उसका impedance 0.8 ohm है तो इससे देखा जाता है कि जैसे lower impedance battery में होगा तो उसकी AH capacity ज्यादा होती है और जनरली ऐसा देखा भी गया है कि जब हमारी जो impedance की value है वह 25% बढ़ती है तो हमारी battery की capacity जो है ampere capacity वह 20% तक कम होती है तो यह चीज हमारे लिए बहुत ही important है कि अगर हम battery का impedance measure करते रहे एक regular interval पे तो हम battery का जो ampere capacity है उसके बारे में जान पाएंगे और यह एक easy tool है अपनी battery का capacity जानने का तो अभी battery impedance measurement किस तरह से होगा वह देखते हैं तो यहाँ पर दिखाया गया है जो एक battery impedance measurement instrument है और यह इसके probe है और generally impedance किस तरह से measure किया जाता है वह देखते हैं कि जो AC supply है अपना वह हम battery में inject करते हैं और उसका frequency जो होता है वह thousand hertz के आसपस का रहता है तो वह current हम उसके में inject करेंगे और उसमें से जो voltage generate होगा तो वह voltage measure करेगा यह instrument और और लोग के हिसाब से वह अपने को battery का impedance बताएगा और यह चीज जो है impedance तो यह impedance अपना जो आगे में लिया होगा battery का उसके साथ हम compare करके हमारी battery की conditions जान सकते हैं और अगर बहुत सारे cell है और उसमें कोई एक cell का impedance बढ़ जाता है तो वह cell के बारे में हम जान पाएंगे कि वह cell fail हो रहा है और जनरली जो lead acid batteries होती है उसमें देखा गया है कि 5-10% जो अपना impedance है वह vary होता है जनरली testing में तो इस तरह से हम testing करके अपनी battery का impedance मेजर करके उसका record रखके उसकी healthiness चेक कर सकते हैं अभी next देखेंगे कि actual battery impedance का measurement किस तरह से किया जाता है वह देखते हैं तो अभी जो हमने meter देखा वह यहां पर है और यह हमारा battery set है तो battery set में यहां पर देखिए कि यह जो lead है अपना battery set का जो connection है उस connection का भी impedance चेक करते हैं तो connection का impedance कितना आता है वह देख सकते हैं और यहां पर जो कर रहे हैं वह battery का अपना impedance देख रहे है कि battery का जो दो terminal है उसके बीच में यह चेक किया जाता है तो इस तरह से यहां पर 0.182 आया है तो इस तरह से अपना battery का जो lead होता है उसको भी test कर पाएंगे और battery का अपना impedance है वह measure कर सकते हैं और यह instrument में इस तरह से impedance in million and voltage यह दोनों यहां पर दिखता है तो इस तरह से हम battery का impedance measure कर सकते हैं अभी आगे कौन से equipment का test देखना है आप हमें कमेंट केजिए और हमारे वीडियो देखते रहे हैं थैंक्यू कर दो